सो ये घाइज इस सारे करने के लिए ऊवन मेट स्लाइमक्टिवेटर हुग ने स्यूराई मैं जाहिए लिएज जो एजल कोई बाता है यह कश ostr黄िग ay agency के अरग के दश्य की की आरके पर त्यशंक साल फिवेटर है और इसे कि सालल घो letzte तू टेबल स्पून ओ बोरी केसिद हमें हॉट वाटर में मिक्स करना है और इसे हम दो मिनट तक मिक्स करेंगे तो ये बिल्कुल क्लिस्टर क्रियर हो जाएगा अब हम इसमें हाफ टेबल स्पून ओ बेकिंग सोडा एट करने वाले हैं और गाइस देख सकते हैं कि इतना अच्छा फॉर्म यहां पर क्रियेट हो रहा है तो हमें रेना है कि एम्टी कंटेनर आप कोई साभी एम्टी कंटेनर यूज़ कर दो बस अब हमारे स्टाइम एक्टिवेटर रेडी है तो चलिए इससे टेस्ट करके देखते हैं मैं यहां ले रही हूँ फैवी गम आप कोई साभी क्लियर ग्लू या कलर ग्लू यूज़ कर सकते हैं मैं अट करीं वोटर मैं इसमें अपना बनाया हुआ पहला होमिड एक्टिवेटर एड्ट करूंगी और इससे मिक्स कर देना चालो करदू है मैं बहुत ही हार्ड वर्क करती हूं आप प्लीज मेरे हार्ड वर्क को सपोर्ट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं ऐसी वीडियो आप तक पहुचाती रहूंगी तो हमारा स्लाइम बिल्कुल रेडी हो गया है देख सकते हैं किसे कितना स्ट्रेशी और कितना फ्लाफी है यह बहुत ही प्यारा बना है काई प्यारे स्लाइम के लिए एक लाइक तो करी देना दूसरे स्लाइम एक्टिवेट यहां एक एंप्टी कंटिणर में मैंने इस सॉल्यूशन को फिल कर लिया है और हमारा सेकेंड स्लाइम एक्टिवेटर बिल्कुल रेडी हो गया है अब चलिए इसे भी टेस्ट करके देखते हैं तो पहले मेथेड की तरह हमें यहां पर एड़ करना है ग्लू कॉलर वाटर उसके बाद मैं आपस अपना सेकेंड होमेड एक्टिवेटर और इसे मिख कर देना चालू कर दूंगी और हमारा यह भी स्लाइम बिल्कुल रेडी हो गया है यह भी स्लाइम बहुत ज़्यादा स्ट्रेशी और फ्लफी बना है गाई अगर आपको होमेड एक्टिवेटर का स सेकेंड वीडियो चाहिए तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो तभी तो आप होमेड एक्टिवेटर कर फार्ट सेकेंड देख पाओगे ओके बाई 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 टेकियर